Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, वो एक रूम में पहुंच जाते हैं। ओल्ड मैन बोलता है कि जो पहले टेस्ट है वो स्लीप करना है। जॉनी बोलता है स्लीप। तो एपिसोड नंबर 129 की स्टार्टिंग होती है। ओल्ड मैन बोलता है अगर तुम इस बेड से उठ पाओगे तो तुम पास हो जाओगे। जॉनी बोलता है ये तो इतना ज़्यादा सिंपल है। ओल्ड मैन गायब हो जाता है। जॉनी हैरान होता है, वह सो जाता है और सोच रहा होता है मतलब सोते हुए कि वो ऐसे सोने लग पड़ता है। हमें बताया जाता है कि लांजो ने चेक किया बेड में और उसने फाउंड किया कि यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, जो ब्लैंकेट है वो भी ऑर्डिनरी है और बेड भी सेम ही है। ऐसा वो थोड़ा बहुत सस्पिशियस था पर वो फिर भी सो गया। लांजाने ने इमीडिएटली फेल्ट किया कि जो बेड है वो कुछ ज़्यादा कंफर्टेबल है। जैसे वो नीचे झुका वो कुछ ज़्यादा सॉफ्ट था, कंफर्टेबल था और गर्म था। उसे ऐसे फीलिंग आ रही थी कि वो अपनी मदर के आर्म्स में सोया हुआ है, इसलिए उसे बहुत ज़्यादा रिलैक्स और कोजी फीलिंग आ रही थी। लांजान्यू सो गया, मतलब एकदम से सो गया। तभी तभी ऐसे लांजानी सोया होता है, वो सोच रहा होता है कि ये कुछ ज़्यादा कंफर्टेबल है, मैं थोड़ी देर सो ही जाता हूँ। तभी उसे याद आती है ओल्ड मैन की बात। वो ओल्ड मैन बोल के गया होता है कि अगर तुम उठ जाओगे टाइम पे इस बेड से तो तुम पास हो जाओगे। लांजानी को याद आ गया कि ओल्ड मैन के वर्ड्स क्या थे और वो उठना चाहता था, पर उसने फाउंड किया कि वो अपनी फिंगर्स को मूव नहीं कर पा रहा है। जॉनी सोच रहा होता है कि ये जो कलरफुल वोर्टेक्स है इतना ज़्यादा धीरे धीरे क्यों मूव कर रहा है जितना ये करता था, ये सिचुएशन सही नहीं है। जब लांजो ने रियलाइज किया कि कुछ तो गलत है, उसने डिसाइड किया कि अपनी स्पिरिचुअल पावर को डाले वो कलरफुल वर्टेक्स को स्टिमुलेट करने के लिए। पर उसी मोमेंट में कलरफुल वर्टेक्स को ज़्यादा फास्ट तरीके से मूव करने लग पड़ा। उसने एक पर्पल और ग्रीन लाइट को देखा उसके ड्रैगन कोर से निकलते हुए। कुछ ज़्यादा लाइफ एनर्जी और डिस्ट्रक्शन एनर्जी अब्जॉर्ब हो रही थी उसकी बॉडी में। लांजान्यू खड़ा हो जाता है और बोलता है ये दो एनर्जी कैसी थी। तब जो दोनों एनर्जीज होती है वो ऐसी हवा में होती हैं। तभी ओल्ड मैन वहाँ पे आ जाता है और बोलता है कि बच्चे तुम पास हो गए हो। ओल्ड मैन भी कुछ थोड़ा सा फ्लस्टर सा लगता है, मतलब हैरान सा लगता है। वो जॉनी को एक जगह पे भेज देता है, वो नेक्स्ट लेवल होता है, वहाँ पे दो इंसान आ जाते हैं। जॉनी बोलता है हैं। वहाँ पे एक वेल ओल्ड वुमेन होती है, वो बोलती है कि तुम्हें क्या लगता है लस्ट के बारे में, क्या तुम अपनी लस्ट को कंट्रोल कर सकते हो? जॉनी बोलता है मेरे पास ऑलरेडी कोई है जिसे मैं पसंद करता हूँ और मेरी विश है ये कि मैं उसी के साथ रहूँ हमेशा। वो ओल्ड लेडी बोलती है कि तुम पास होते हो। तभी एक वहाँ पे आता है नेक्स्ट टेस्ट के लिए ओल्ड मैन, बोलता है कि तुम्हें कैसी फीलिंग आती है प्राइड और एरोगेंस के बारे में। जॉनी बोलता है एक पर्सन ऐसा होना चाहिए जो अपनी तारीफ कर पाए पर इतना भी घमंडी नहीं होना चाहिए उसे। मेरे को खुद के ऊपर प्राउड है पर मैं कभी भी अपने आप को दूसरों से अच्छा नहीं फील करता हूँ। तभी दूसरा टेस्ट होता है, वहाँ पे एक और ओल्ड मैन होता है, वो बोलता है क्या तुम जलते हो क्या दूसरे लोगों से? जॉनी बोलता है नहीं, अगर मैं किसी चीज़ के लिए जलूँ तो मैं अपना बेस्ट करता हूँ उसे अचीव करने के लिए। ऐसे वो पास होता रह रहा होता है सभी टेस्ट में। जॉनी बोलता है यहाँ पे चल क्या रहा है, ये तो कुछ ज़्यादा आसान है। तो लास्ट में एक गंजा सा ओल्ड मैन होता है, वो बोलता है बच्चे तुम सभी टेस्ट में पास हो गए हो, मैं तुम्हें अब जाने देता हूँ बाहर। जॉनी बोलता है पर सीनियर मैंने। जॉनी बाहर पहुंच जाता है और वेल बाहर आ जाता है सीगोल्ड लेक से। जॉनी देख रहा होता है आगे की तरफ और सोच रहा होता है यहाँ पे चल क्या रहा है। फिर ऐसे सेवन होली Abyss में दिखाया जाता है सभी जो ओल्ड मैन होते हैं वो गैदर हुए होते हैं। एक ओल्ड मैन बोलता है तुमने इतनी बात क्यों की, तुमने दो क्वेश्चन क्यों पूछे, तुम्हें पता है जितने ज्यादा लंबे टाइम तक वो यहाँ पे रहेगा उतने ज्यादा वो लाइफ और डिस्ट्रक्शन एनर्जी को अब्जॉर्ब करेगा। दूसरा ओल्ड मैन बोलता है कि मेरे को आंसर तो पूछ मतलब चाहिए था।
पर जो लॉस है वो कुछ ज़्यादा बड़ी हो गई है। वो गंजा सा ओल्ड मैन बोलता है, वो बच्चा जाना नहीं चाहता था तो मेरे को ऐसे ही किक करना पड़ा उसे बाहर। अकेडमी ने इस तरह के मॉन्स्टर को कहाँ से फाइंड कर लिया है? इतने थोड़े टाइम में उसने थाउज़ेंड में से एक पार्ट जो था एनर्जी का उसे अब्जॉर्ब कर लिया। हमें उस बच्चे को रिफ्यूज करना पड़ेगा फ्यूचर में यहाँ पे आने के लिए। पर उसके फ्रेंड्स के साथ क्या करें हम? बाकी बोलते हैं कि वो जागने से स्ट्रगल कर रहे हैं, इनकी जो स्पिरिचुअल पावर है वो इतनी वीक नहीं है। पर अगर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं होगा तो ज़्यादा डिले मत करना, जल्दी से फिनिश करते हैं एग्जाम को। फिर ऐसे सेम टाइम पे लॉन्जोनी ने फील किया अपनी ब्लड लाइन पावर को कि वो इंक्रीज हो गई है। इतने ज़्यादा कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई। तभी लानजोनी आगे की तरफ देख रहा होता है, एक इंसान बाहर आ जाता है। जॉनी बोलते है क्वानली, क्वानली की विंग्स होते पीछे। जॉनी बोलते है तुम फिनिश हो गए, रिजल्ट कैसा हुआ? क्वानली बोलते है मैं पास हो गया हूँ, पर इतना ज़्यादा आसान नहीं था पास होना। जॉनी बोलते क्या हुआ अंदर? क्वानली बोलता है पहले मैं सोया हुआ था, मेरे को कंफर्टेबल फीलिंग आ रही थी, पर जब सेकंड टेस्ट आया मेरे को ज़्यादा शर्म आ रही थी क्योंकि कुछ ज़्यादा ब्यूटीफुल वुमेन्स थी जो मेरे को सेड्यूस करना चाहती थी। फिर मैंने मैंक्विन के बारे में सोचा और मेरी हिम्मत नहीं पड़ी उनको टच करने के लिए। जॉनी सुन के हैरान होता है। फिर नेक्स्ट करके ऐसे लांजोनी के फ्रेंड्स एक एक करके आ रहे थे। जो एग्जाम था उन्होंने ग्रेट इंपैक्ट छोड़ा था उनके ऊपर। युआनन चुपचाप ही होता है एक तरह से। जॉनी सोच रहा होता है कि जुजू क्यों नहीं आई अभी? तभी लास्ट में जुजू आती है और वो ब्लश ही मार रही होती है। जॉनी बोलता है जुजू क्या तुम ठीक हो? जुजू उसे धक्का मारती है और बोलती है यहाँ से चल जाओ। जुजू भाग रही होती है। जॉनी बोलता है जुजू क्या हुआ तुम्हें? जुजू वेट करो मेरा। तभी टांग योगी और मैंक्विन भी आ जाते हैं। मैंक्विन बोलती है कि कैसा गया तुम्हारा योगी, क्या तुम ठीक हो? क्योंकि बोलती है मैं ठीक हूँ, मैं सिर्फ थोड़ा सा थकी हुई हूँ और मैं रेस्ट करना चाहती हूँ। मैंक्विन सोच रही होती है क्या कुछ मतलब डिफिकल्टीज आई हैं इसके एग्जाम्स में। युआनन बोलता है कि शायद रियल लाइफ में कोई प्रॉब्लम है, मैं भी घर जाना चाहती हूँ, मतलब जाना चाहता हूँ और फादर्स मतलब फादर को पूछना चाहता हूँ। फिर ऐसे ही बात करने के बाद सभी चल गए। क्वानली और लान मैंक्विन ही बचे हुए थे सीगोड लेक पे। क्वानली बोलता है मुझे लगता है इनके पास कुछ ज़्यादा ये बोलने के लिए, क्या ये ठीक होंगे? मैंक्विन बोलती है हाँ शायद। जॉनी पहुंच जाता है जुजू के पास और बोलते है क्या हुआ, क्या तुम पास हो गई हो? बाजू बोलती है हाँ मैं पास हो गई हूँ, मैं सिर्फ अकेला रहना चाहती हूँ, और डोर को बंद कर देती है। जॉनी सोच रहा होता है यहाँ पे हुआ क्या है। जुजू सोच रही होती है ये बदतमीज, ये घटिया इंसान, क्या ये फ्यूचर में इतना ज्यादा बुरा होगा? मेरे को इस घटिया इंसान को अब इग्नोर करना पड़ेगा। वेल क्या देख लिया इसने जो इतना गंदा ब्लश मार रही है। फिर ऐसे में यू मतलब युआनन का रूम दिखाई देता है। युआनन सोच रहा था सिस्टर टांग यू के अगर उन्हें एक्चुअल सिचुएशन के बारे में पता होगा तो वो एंड्योर नहीं कर पाएगी, नहीं मेरे को फाइंड करना पड़ेगा। फिर हमें युगे के हाउस का सीन दिखाई देता है। युगे बोलती है मोम क्या ये सच है? युगे की मोम बोलती है क्या उसने बोला? युगे बोलती है कि मैंने वो सेवन होली अबिस में देखा, ऐसा क्यों है, ये सच नहीं है ना? युगे की मॉम युगे की मोम बोलती है कि ये सच है, तुम उसकी बायोलॉजिकल डॉटर नहीं हो, मैंने उसे बिट्रे किया है। युगे रोते हुए बोल रही होती है मोम क्यों क्यों तुमने ऐसा किया? उसकी मोम भी एक तरह से रो रही होती है। युगे बोलती है अब ऐसा लग रहा है कि हमारी गलती थी स्टार्टिंग से ही, और ऊपर से बात है कि मैं किसी और की लड़की हूँ। उसकी मदर भी एक तरह से रो ही रही होती है और उसे चांटा मार देती है। उसकी मदर बोलती है चुप हो जाओ, तुम्हें पता भी तुम क्या बकवास कर रही हो, तुम्हें पता भी क्या हुआ था तब, यहाँ से दफा हो जाओ। युगे भी ऐसे रो रही होती है और वहां से भाग जाती है। उसकी मदर वेल रोकने की कोशिश कर रही होती है पर फिर नहीं बोलती कुछ भी। किया क्या यहाँ पे इतने ड्रामे क्यों हो रहे हैं गाइस?
फिर ऐसे युगे बैठी होती है घर के बाहर और रो रही होती है। वो ऐसे बोल रही होती है कैसे हो सकता है ये, कैसे हो सकता है। तभी युआनन वहाँ पे आ जाता है और बोलता है सिस्टर क्या हुआ तुम्हें। युगे उसे धक्का मार देती है और बोलती है यहाँ से चले जाओ, मैं तुम्हारी बहन नहीं हूँ। युआनन बोलता है कि चाहे कुछ भी हो तुम हमेशा मेरी सिस्टर रहोगे। तभी एक वेल शायद युआनन का फादर वहाँ पे आ जाता है और बोलता है जीमिंग मैं यहाँ पे हूँ। युआनन बोलता है फादर। युगे बोलती है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम मोम और डॉटर को फाइट करते हुए देखने के लिए यहाँ पे आए हो। उसका डैड बोलता है कि मैं यहाँ पे तुमसे सॉरी बोलना चाहता हूँ, तुम्हारी मदर ने कुछ भी गलत नहीं की है, ये सब कुछ मेरी गलती थी। युगे ये सुन के हैरान हो जाती है। वो बता रहा होता है ऐसी स्टोरी कि उस टाइम पे तुम्हारी जो मदर थी और जो तुम्हारा बर्थ फादर था वो दोनों मेरे क्लासमेट्स थे। मैं तुम्हारी मदर को कुछ ज़्यादा प्यार करता था। मैंने इनिशिएटिव भी लिया कि मैं तुम्हारी मदर को कन्फेस करने लगा था, पर तुम्हारी मदर ने तुम्हारे फादर को चूज़ किया मेरे ऊपर। उस टाइम पे तुम्हारे जो ग्रैंड फादर थे वो सडनली डिसअपियर हो गए एक मिशन के दौरान। मैं सैनलो स्टार में गया था और मैंने तुम्हारे ग्रैंड फादर को वहाँ पे फाउंड किया और उन्हें बचा लिया, पर उस टाइम पे तुम्हारे फादर की कोई भी न्यूज़ नहीं थी। और बात यह थी कि एक और कॉन्सिडेंस हो गया कि तुम्हारे जो फादर थे वो भी उन्हें ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, पर कुछ मंथ के बाद तुम्हारे मदर ने ये सोचा कि तुम्हारे फादर मर गए हैं, तो उसने ऐसे ही हाँ कर दी मेरे साथ शादी करने के लिए। फिर कुछ टाइम के बाद ही तुम्हारी मदर ने बताया कि उसने इसलिए हाँ की थी शादी करने के लिए मेरे साथ क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी। मैं कुछ ज़्यादा गुस्सा था उस टाइम पे। एक्चुअली में बात यह थी कि तुम्हारे जो फादर था और मैं थे वो मिले थे और हमारी फाइट हुई थी। मैंने उसे बोला कि वो मेरे को डिफीट नहीं कर सकता है। मैंने उसे बोला कि अगर वो मुझे डिफीट नहीं कर सकता है तो कभी भी शर्क सिटी में वापस मत आना। मैं एक्चुअली में बहुत ज़्यादा रिग्रेट करता हूँ अपने एक्शंस को उस टाइम पे। जिमिंग सब कुछ मेरी गलती है, मुझे माफ कर दो। तभी उसकी मोम भी बाहर आ जाती है। यूएनएन का डैड बोलता है जीमिंग, उसकी मदर बोल रही होती है ये सब कुछ मेरी गलती है। वेल ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, ड्रामे हो रहे हैं गाइस। यूएनएन का डैड बोलता है ठीक है मैं यहाँ से जाता हूँ। उसकी मदर बोलती है युगे की कि वेट करो, मैं भी माफ़ी मांगना चाहती हूँ तुमसे क्योंकि मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल नहीं कर पाया एज अ वाइफ। उसका डैड बोलता है जीमिंग तुम तुम्हें पता है वो अब कहाँ पे है? वो बोलती है मुझे भी नहीं पता। यूएनएन का फादर बोलता है अगर मैं दोबारा उससे मिलूंगा तो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा सब कुछ। जिमिंग कुछ मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, कुछ सालों में पहले कोई मेरे ऊपर अटैक कर रहा था हर टाइम, मुझे लगता है ये वही होगा। जिमिंग बोलती कि तुम ये बोल रहे हो कि जिसने तुम्हारे ऊपर अटैक किया वो उसी की तरह दिखता है। यूएनएन बोल यूएनएन का फादर बोलता है शायद वो वही है। जिमिंग बोलती है तो वो यहाँ पे क्यों नहीं आया, मतलब मेरे से मिलने के लिए, वो बेकार इंसान ऐसा क्यों कर रहा है। तभी कोई वहाँ पे आते हुए बोलता है क्योंकि वो कुछ ज्यादा डरपोक है। युआनन और युगे हैरान होती हैं। वहाँ पे वो इंसान आ जाता है, वेल सीगोड लेक का गार्ड। वो बोलता है जिमिंग मैं, युगे बोलती है टीचर टांग, वेल ये क्या ट्रायंगल बन रहा है सिचुएशन का। जिमिंग बोलती है टांग यू, टांग यू बोलते मैं मैं कुछ ज्यादा ही कावर्ड था, मतलब डरपोक था, मुझे भी नहीं पता था कि युगी मेरी डॉटर है। वेल व्हाट द फक, ऐसे मैं तुम्हारे कुछ ज्यादा पास रह रहा था, मैं तुम्हें दूर से देखता था, ऐसा करना ही मतलब सेटिस्फाई कर देता था मेरे को तुमसे दूर देख, मतलब दूर से देखने के लिए तुम्हें। जिमिंग बोलती है इसका मतलब इतने ज्यादा सालों में तुम मेरे को बस दूर से देख रहे थे। टांग यू बोलता है हाँ। जिमिंग ऐसे बोलते कि तुम इडियट हो, यहाँ से दफा हो जाओ। वो भाग जाती है अंदर। टांग यू ऐसे रो रहा होता है और बोलता है जिमिंग गाइस यहाँ पे चल क्या रहा है, मैं कुछ ज्यादा confuse, what the fuck is happening. Yuan का फादर बोलते हैं कि चलो घर चलते हैं हुई। युआन बोलते हैं मैं जाना चाहता हूँ, मैं अपनी सिस्टर के साथ रहना चाहता हूँ। युआन का फादर बोलते हैं युगे तुम्हारी बहन नहीं है। युआन बोलते हैं नहीं।
वो योगी के पास जाकर बोलता है कि वो मेरी सिस्टर है, तुम्हें ज़्यादा अपसेट नहीं होना सिस्टर, तुम्हारे पास अभी मैं हूँ। फिर ऐसे हक करके रो रहे होते हैं। वेल चल क्या रहा है यहाँ पे, युगे की मदर प्रेग्नेंट थी इसलिए उसने शादी कर ली बिना बताए। युआनन का फादर ने युगे के फादर के साथ फाइट की थी और उसे बोला था पास नहीं आना है, और वो आया भी नहीं इतने साल। Guys this is too much. फिर वो ऐसे शर्क अकेडमी में साइलेंस मतलब चुपचाप ही चले हुए थे पैदल पैदल। युआनन ने टांग युगे को अपने मतलब रूम के पास छोड़ दिया, उसी के रूम के पास। युगे जा रही होती है, वो ऐसे थोड़ी सी इमोशनल होती है और बोलती है शुक्रिया जो तुमने आज की है, अब से मुझे सिस्टर मत बोलना, हम ब्लड रिलेटेड नहीं है। युआनन बोलता है कि तुम मेरे सिस्टर हो और हमेशा रहोगे। सो गाइस एपिसोड नंबर 129 इतना था। अगर आपकी वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय।